Hi, I am Akanksha Awasthi और आप लोग देख रहे हैं Bhojpuri Baten. Bhojpuri Baten के दर्शकों के लिए मेरा ढेर सारा सा प्यार उनके लिए।
आज आपका ये अखियाँ तो दूर करके एक एल्बम है पंजाबी, इसका First Look जारी किया आपने, तो किस तरह से मनाया आपने, किस तरह से लॉन्च किया इसको?
अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं एक्टर प्रिंस Naved Khan तेलंगाना से हूँ और ऑलरेडी मेरे कुछ मूवीज़ साउथ से रिलीजिंग पे है और हाल ही में मेरा एक गाना रिलीज़ हुआ, ज़रा ज़रा सा दिल धड़कने लगा, और ये मेरा सेकंड सॉन्ग है बॉलीवुड का, अखियाँ तो दूर, और पंजाबी सॉन्ग है ये। और मैं बेसिकली तेलंगाना और दुबई से हूँ। आज हम लोग जो इसका जो पोस्टर लॉन्च करें, एक अनाथ आश्रम में जाके हम लोग इसका पोस्टर लॉन्च करें, क्योंकि मेरा एक वेलफेयर फाउंडेशन है जो मैं गरीब लोगों की कोशिश करता हूँ हेल्प करने के लिए। तो वो वहाँ पर तेलंगाना में तकरीबन 500 पीपल्स खाना खाते, बहुत गरीब लोग रहते, बहुत ज़रूरतमंद लोग रहते। तो मेरे को खुशी होती कि वैसे लोग के साथ कुछ मैं कर रहा हूँ और मैं ख़ुद उनके साथ ठहर के वहाँ पर खाना खाता हूँ। मेरे को एक दिली खुशी होती क्योंकि ऊपर वाले की तरफ से कुछ चीज़ें ऐसी होती, बड़े लोग को कोई भी इनवाइट कहीं पे भी करते, छोटे लोग को कोई भी इनवाइट कहीं पे भी नहीं करते। तो मेरा हमेशा यही एक पैटर्न रहा कि जब कभी भी मैं कुछ काम करूं तो साथ में गरीबों का कुछ ख्याल करते हुए, उनको साथ में लेते हुए मैं कुछ काम करने का मेरा हमेशा ऐसे ही रहा सो है। और अभी जो मेरा ये गाना अखियाँ तो दूर जो गाना है, पंजाबी सॉन्ग है, इसके डायरेक्टर धीरज भाई है और ये प्रेजेंस स्टार फोक्स प्रोडक्शन से है और कशिश प्रोडक्शन जो भाई का प्रोडक्शन है और एम कुमार प्रोडक्शन। तो अभी हम लोग ये गाना ऑलरेडी कंप्लीट कर दिए और अभी रिलीजिंग पे है। तो ये इसका जो पोस्टर लॉन्च था, मेरी ख्वाहिश थी बस गरीबों के साथ मिलके मेरा ये First Look दूँ मैं, और अल्हम्दुलिल्लाह से बहुत अच्छा लगा। छोटे छोटे मासूम बच्चों के साथ अनाथ आश्रम में हम लोग जो आज दिए,
तो आपने अनाथ आश्रम के बच्चों को ही क्यों चुना, ऐसा मन में क्यों ख्याल आया, कैसे आया?
क्योंकि देखिए अभी कहीं ऐसी जगह है नहीं, कहीं ऐसा वो है नहीं कि जहाँ पर ऐसा करे, क्योंकि आजकल अनाथ आश्रम एक जगह पेटेंट है जो वहाँ पे हम जाके कुछ कर सकते। और वैसे मासूम ऐसे बच्चे हैं जो उनको कोई उनके बारे में कोई कुछ सोचते नहीं, सोचते बहुत सारे ऐसे बहुत सारे लोग हैं करने वाले और बहुत सारे लोग नहीं भी है नहीं करने वाले। तो सबका अपना अपना वो है। मेरी ये ख्वाहिश है बस हमेशा, और आगे भी मैं जितना जो भी काम करूँगा मैं ऐसे ही काम करूँगा, गरीब को लेके ही काम करूँगा। और जब भी मेरे को आगे जो भी कुछ ऊपर वाला प्रॉफिट देगा उसमें से मेरी ख्वाहिश है कि मैं उसका 50% गरीबों में दान करूँ।
अच्छा, और बात करें हम इस गाने के म्यूजिक की, तो म्यूजिक किसने दिया और कहाँ पे शूट हुआ, लोकेशन?
ये एक्चुअली मुंबई में शूट हुआ सो है और एक डैम, एक मुंबई के थोड़ा एक 100 किलोमीटर दूर डैम है, वहाँ पर हम लोग शूट करे तो बहुत अच्छा लोकेशन था और हमारी टीम बहुत हार्ड वर्क करी इसमें।
और बारिश का सीज़न है, अब ऊपर वाले का करम था हमारे साथ, ऊपर वाला भी साथ था, हमारा गाना कंप्लीट हो गया। क्योंकि अभी जो मुंबई में वेदर चल रहा बारिश का, उसके बाद भी हमारा काम आसानी से हो गया और ऊपर वाला भी हमारे साथ है।
तो कैसा एक्सपीरियंस रहा शूटिंग के दौरान, कुछ पल दर्शकों को बताना चाहें आपने जो एंजॉय किया हो?
देखिए, पहले तो बात यह है कि मैं आज जो मुकाम पे बैठा हुआ हूँ, आज जो मैं ये गाना कंप्लीट करा मेरे भाई मनोज भाई के, मानव भाई के थ्रू, और ये हर तरीके से पूरा आप मेरे को कोऑपरेट करें। ये मेरे भाई भी है, दोस्त भी है और इस फिल्म के प्रोड्यूसर भी है। आपका बहुत कोऑपरेट, आपका बहुत सपोर्ट रहा जो मैं आज ये स्टेज पे हूँ। पहले तो मैं बहुत बहुत thank you मानव भाई को बोलूँगा। और बस मैं पब्लिक को ये बताना चाह रहा हूँ कि आज जो स्टेज पे मैं हूँ, मैं आज बहुत स्ट्रगल करके, बहुत मेहनत करके, बहुत कोशिशों के बाद मैं आज ये मुकाम पे आया हुआ हूँ। क्योंकि एक एक्टर बनना मामूली बात नहीं है, एक छोटा मोटा कैरेक्टर ही करना बहुत बड़ी बात है। क्योंकि आज के जो लोग हैं इंडस्ट्री के, वो लोग कई लोग ऐसे टैलेंटेड बंदे, लड़के हैं, लड़कियां हैं, उनको सही एक स्टेज नहीं मिलता, उनको सही सपोर्ट नहीं मिलता। कुछ लोग हैं उनको मिसयूज़ करते हैं, उनको सपोर्ट नहीं करते। तो मेरी एक रिक्वेस्ट है, जो जिसका जो टैलेंट है, जिसका जो हुनर है, उनको सपोर्ट करिए, उनको प्रमोट करिए। क्योंकि आजकल देखिए, अभी कोई मूवीज़ रिलीज़ करते तो न्यू जनरेशन को एक शौक़ पैदा होता उस चीज़ का कि भाई हम भी एक्टर बनना, हम भी स्पोर्ट्समैन बनना, पर न्यू जनरेशन को कोई सपोर्ट नहीं कर रहे, कोई प्रमोट नहीं कर रहे। अभी मैं भी यहाँ आज जो स्टेज पे बैठा हूँ, बहुत स्ट्रगल करा, बहुत मेहनत करा, और इसके पीछे मेरा जो सेक्रीफाइस है, मेरे फैमिली, मेरे रिलेशन, क्योंकि एक्टर बनना, एक्टर एक्टर बोल के बहुत सारे लोग मजाक उड़ाते। जब एक पोजीशन पे आ जाते तो सबकी बोलती तो ऊपर वाला बंद करता ही करता कैसे भी, पर इसके पीछे जब स्ट्रगल होता, यानी स्ट्रगल इन the sense, जो अभी जैसा कि कोई हीरो बन रहा, उसके पीछे बहुत सारे लोग लग जाते, क्या हीरो कैसे है, कब बन रहे हैं, कब आ रहा मूवी, बहुत सारे ऐसे चीज़ें होते, उसको वो सब्र करना वो बहुत बड़ी बात है। और मैं बहुत स्ट्रगल करा, बहुत मेहनत करा, आज ऊपर वाले का बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ मैं। और आज बॉलीवुड से एक न्यू खान की एंट्री हुई, वो मेरी एंट्री है। और मैं ये चाहूँगा, और मेरा जो अभी काम है वेलफेयर फाउंडेशन का, मैं बहुत बड़ा फ़ैन हूँ पहले सलमान भाई का, जो सलमान भाई जिस तरीके से काम करते गरीब लोगों के लिए और जो ज़रूरतमंद है लोग उनके लिए जो काम करते, और जिसको जिस हिसाब की ज़रूरत पड़ती, सलमान भाई हमेशा आगे आते हैं। मैं भी उनको फॉलो करके कुछ चीज़ें करता हूँ, जैसा गरीब लोगों की हेल्प करने की बात है, और सलमान भाई की जो यानी कि एक्सरसाइज वगैरह की चंद चीज़ें हैं। और एक मेन चीज़ तो मैं आपको बता दूँ, बहुत साल पहले सलमान भाई का जो एक यहाँ पर सलमान भाई को यहाँ पर मार्क है, मेरे को यहाँ पे मार्क है। मैं बहुत बड़ा फ़ैन हूँ सलमान भाई का, और मेरी ये ख्वाहिश है कि मैं कभी ना कभी ज़रूर उनसे मिलूँगा इंशाल्लाह।
जैसा कि पोस्टर में पीछे लिखा हुआ है new Khan entry in Bollywood, तो आज एक बॉलीवुड में नए खान की एंट्री हो रही है, तो कहीं आप इससे सलमान खान जी से तो प्रेरित नहीं है, जिस तरह से आपने अनाथ बच्चों को आज उनके साथ में एंजॉय किया और उनके साथ में म्यूजिक डांस किया, ये सब, तो कितना सलमान खान जी को फॉलो करते हैं आप?
मैं 100% उनको फॉलो करता हूँ, पर उनके जैसा बन नहीं सकता हूँ। और भी बहुत सारे स्टार्स है, बहुत सारे खान लोग हैं, सबका अपना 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 उनका अपना अपना एक पोजीशन है, उनका अपना एक उनकी एक अपनी वैल्यू है अपनी जगह पर। मैं सबसे ज़्यादा फ़ैन हूँ सलमान भाई का और उनका जो हर तरीके का जो कोऑपरेशन रहता सबके साथ। आज बॉलीवुड में उनको इतने दुआएं मिल रहे हैं, इतना सपोर्ट मिल रहा, तो ये सब ऊपर वाले की ही मदद है और वो भी हर किसी के लिए मदद के लिए ठहरते, आगे बढ़ते।
अगर सलमान खान जी ये वीडियो आपका देख रहे हैं तो उनसे क्या अपील करना चाहेंगे, क्या कुछ कहना चाहेंगे?
मैं सबसे बड़ी बात तो मेरे भाई, बड़े भाई, सबके भाई सल्लू भाई तो मैं यही कि एक ही रिक्वेस्ट ये करूँगा कि बस मैं तो एंट्री हो गया बॉलीवुड में एज ए खान, बस मेरी एक ख्वाहिश है उनसे कि बस एक बार मैं उनसे अच्छे से मिलूँ और बस मेरे लिए बहुत बड़ी बात होएगी कि सलमान भाई के साथ मैं अगर मिला।
अच्छा, जो आप फाउंडेशन चला रहे हैं, आपने जैसा कि बताया है फाउंडेशन के बारे में, तो किस तरह से इस फाउंडेशन से जुड़े और किस तरह से इसको चला रहे हैं आप?
देखिए, एक्चुअल में कुछ लोग को मैं देखा जो लोग इस चीज़ को एक बिज़नेस बना लिए। तो मैं ये जो फाउंडेशन चलाता हूँ ये मैं अपना ओन चलाता हूँ, मैं किसी की सपोर्ट से या किसी के उससे नहीं लेता हूँ, क्योंकि जब मेरे को कोई चीज़ का फ़ायदा होता तो मैं पहला फ़ायदा हो उसमें का फ़ायदा गरीबों के लिए करता हूँ। तो माशाल्लाह बहुत सारे लोग उसमें खाना खाते, बहुत सारे लोग ऐसे रहते, किसी के पास कहीं एक 5 रुपीज़ 10 रुपीज़ दे के खाने के लिए नहीं रहते पैसे, पैसे लोग आके खाना खाते। तो ऊपर वाले का बहुत बड़ा ऐसा करम है जो मेरे को इस काबिल समझा कि वैसे लोग को मैं कुछ कर रहा हूँ। और आगे मानव भाई का भी प्लान है उस चीज़ को आगे सपोर्ट करे और प्रमोट करे।
अगर कोई आपके फाउंडेशन से जुड़ना चाहे तो किस तरह से जुड़ सकता है?
देखिए, वो तो अपनी अपनी मर्ज़ी है, क्योंकि अच्छा काम करने के लिए कोई किसी को रोक नहीं सकते, या मेरे साथ जुड़ के भी होके कर सकते, वो अपना खुद का भी कर सकते, क्योंकि अच्छे काम की डायरेक्ट ऊपर वाले के पास वैल्यू रहती।
अच्छा, अब हम बात करें सर आपसे, आप किस तरह से जुड़े हुए हैं इस प्रोजेक्ट से और क्या कुछ कहना चाहेंगे, किस तरह से आज भाई को बधाई देना चाहेंगे?
इसको फर्स्ट ऑफ ऑल तो इसको बहुत कांग्रेट्स बोलूँगा, बहुत मेहनती लड़का है, अपनी मेहनत से आगे बढ़ रहा है। बस ऊपर वाले ने मुलाकात करवा दी,
और आज जो अनाथ बच्चों के साथ में पोस्टर लॉन्च किया और उनके साथ में इतना काफ़ी टाइम स्पेंड किया, एंजॉय किया, तो क्या कुछ कहना चाहेंगे?
बहुत अच्छा लगा। मतलब लाइफ में मेरे को तो फर्स्ट टाइम ऐसा एक्सपीरियंस हुआ है कि कोई स्टार जो स्टार बन रहा है वो अनाथ बच्चों का, गरीब बच्चों का सोच रहा है, उनके साथ बैठ के खाना खा रहा है और उनको एंटरटेन कर रहा है, तो बहुत बड़ी चीज़ है ये।
तो किस तरह से आप इनको सपोर्ट करते हैं और क्या कुछ टिप्स देना चाहेंगे उनको, क्या कुछ बताना चाहेंगे?
सपोर्ट तो ऊपर वाले की है, हम तो कोशिश करते हैं इनको और कुछ भी सपोर्ट चाहिए होगी आगे बढ़ने के लिए तो हम हर वक्त रेडी हैं उसके लिए।
अच्छा,
तो।
जी, ओके, thank you sir.
प्रिंस जी, हम बात करें आपके प्रोजेक्ट की, जो आपके अपकमिंग प्रोजेक्ट क्या होंगे और इसके बाद क्या कुछ आने वाला है?
अभी मुझे कुछ ऑफर्स आए हुए हैं बॉलीवुड से, तो मैं ऐसा कुछ उसको फाइनल नहीं करा, कुछ अपडेट नहीं करा, क्योंकि मैं ये चाहता हूँ कि मेरा पहले काम मार्केट में आए, लोगों को लगे कि हाँ भाई बंदा कुछ कर सकता। क्योंकि आज अगर हम कहीं जाते हैं काम के लिए, कहीं से ऑफर आता तो पहले वो लोग प्रोफाइल पूछते, प्रोफाइल अगर बंदे का कुछ प्रोफाइल नहीं रहा तो वैल्यू नहीं रहती। तो आदमी पहले कुछ करना चाहिए, उसके बाद काम तो ऊपर वाला कैसे भी नसीब से, अपने नसीब से काम खुद अपने पास आता। जब आदमी मेहनत करके कोशिश करके कोई चीज़ पा लेता है, उसके बाद उसको काम की कोई वो नहीं है। मार्केट से ऑलरेडी मेरे को कुछ ऑफर्स आ रहे हैं, अच्छे बड़े प्रोडक्शन से ऑफर्स आ रहे हैं। और मेरे ये मनोज भाई है, ये प्रोड्यूसर है, ये प्रोड्यूसर कम मेरे दोस्त है और दोस्त कम बहुत अच्छे मेहनती है और ऑलरेडी बहुत सारे उनके प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं एज ए प्रोड्यूसर और बहुत अच्छे अच्छे हैं। आप मेरे को बहुत सपोर्ट करें, क्योंकि मैं बहुत सारे ऐसे लोग के साथ काम करा जो मेरा टाइम वेस्ट हुआ, मेरा बहुत कुछ अपना मैं गंवा चुका, पर जब से मैं इनके साथ काम करा मेरे को बहुत खुशी है और ये मेरे को बहुत सपोर्ट करे। आज मैं इंट्रोड्यूस हो रहा हूँ तो इनकी टीम से, इनके लोगों के उससे और जो इनका जो प्रोडक्शन था, इनकी जो यूनिट थी, मेरे को बहुत सपोर्ट करे, मेरे को बहुत कोऑपरेट करे। मैं यही कोशिश करूँगा आगे जो भी काम रहे हम लोग फिर मिलजुल के करें और अच्छे से अच्छा काम करें। और पब्लिक से एक रिक्वेस्ट ये करता हूँ, जैसा भी हम कोशिश करें आप लोग हम आपको एक्सेप्ट करिए और सपोर्ट करिए। मनोज भाई,
जी मनोज जी, जैसा कि प्रिंस जी ने आपके बारे में बताया, बहुत कुछ बताया, आप किस तरह से इनको बधाई देना चाहेंगे आज इनका जो पोस्टर का लुक जारी किया है, तो किस तरह से बधाई देना चाहेंगे?
मैं फर्स्ट टाइम इनके साथ काम कर रहा हूँ तो मुझे बहुत अच्छा लगा और ये बहुत मेहनती इंसान है। इनकी दोनों फिल्में साउथ से लॉन्च हो रही हैं और एक बॉलीवुड से मैं इनको डेब्यू कर रहा हूँ। पंजाबी सॉन्ग बना है, बहुत अच्छा बना है। डायरेक्टर इसका है AU कोयल और धीरज कुमार इसको प्रेजेंट कर रहे हैं और मैं इसको प्रोड्यूस कर रहा हूँ और कशिश प्रोडक्शन और एम कुमार प्रोडक्शन इसको प्रोड्यूस कर रहा है। रिलीजिंग का इसका अपना कुछ देखते हैं प्लान का क्या करना।
बात करें आपके प्रोजेक्ट की, इससे पहले आपने कौन-कौन से प्रोजेक्ट किए हैं और अपकमिंग प्रोजेक्ट क्या है आपके?
हाँ, मेरी 2-3 एल्बम पहले रिलीज हो चुकी है और 1-2 चीज़ आने वाली है अभी। एक वेब सीरीज आने वाली है अपकमिंग प्रोजेक्ट में।
Thank you. Prince जी, जैसा कि हम बात कर रहे थे इस एल्बम के बारे में और आपकी टीम ने काफ़ी सपोर्ट किया और आज आपके साथ में बैठे हुए हैं, ज़रा इनसे परिचय कराइए।
ये राहुल सिंह है और हमारी टीम में ये वन ऑफ the director है। ऑलरेडी इनके कुछ प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं और आगे भी हमारा प्लान है कि कुछ मिलके काम करें और हमारे साथ थे, हमारे को सपोर्ट करे सो है। और हम लोग जितने भी लोग थे पूरे यंगस्टर्स थे और सबका अपना अपना एक क्रिएटिविटी थी और सबका अपना अच्छा प्रेजेंटेशन था सबका। मेरी यही ख्वाहिश है कि न्यू जनरेशन में आजकल बहुत टैलेंट है बहुत हुनर है और उनको एक बार कुछ मौका मिलेगा तो बहुत कुछ करके दिखा सकते। तो बड़े जितने भी लोग हैं, जितने डायरेक्टर्स हैं, सब प्रोड्यूसर्स हैं, कुछ यंगस्टर्स को भी मौका देना चाहिए, कुछ सपोर्ट करना चाहिए और उनका अपना टैलेंट को देखना चाहिए। तो राहुल सिंह भाई बहुत अच्छे हैं।
राहुल जी, जैसा कि प्रिंस जी ने बताया, तो किस तरह से आप इनको बधाई देना चाहेंगे? और
देखिए, सबसे पहले तो मैं प्रिंस जी को बहुत सारी बधाइयाँ देना चाहूँगा इस सॉन्ग के लिए, और उससे भी बड़ी चीज़ कि ये दुबई के होके हमारे इंडिया में आके अपने आप को प्रेजेंट कर रहे हैं। सबसे बड़ी बात ये है कि दुबई से होते हुए इंडिया को इतना ये प्यार कर रहे हैं, ये सबसे बड़ी बात हो जाती है आज की डेट में, क्योंकि लोग अपने देश को छोड़ के अपने देश में ये ऐसे गद्दार लोग भरे पड़े हैं तो कौन प्यार कर रहा है इंडिया से। बट इनकी वो तमन्ना देख के हमें भी खुशी हो रही है कि अपने देश को तो करते ही हैं, बट हमारे देश को भी ये प्यार कर रहे हैं, तो इससे बहुत बड़ी हमें खुशी होती है। और इस गाने के लिए हम बहुत बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं इनको देना चाहेंगे और हम चाहते हैं कि ये हमारे साथ में आगे भी काम करें। और इनके दो साउथ की मूवी भी ऑलरेडी आ रही है जो अभी रिलीजिंग पे है, पोस्ट प्रोडक्शन में फिल्म है, बहुत जल्दी वो लोग आपके बीच में वो फिल्म भी आ जाएगी। एक बॉलीवुड की फिल्म भी आ रही है ऑलरेडी, ये गाने इनके रिलीज हो चुके हैं और ये दूसरा सॉन्ग जो आपके सामने दिख रहा है, ये दूसरा सॉन्ग भी रिलीज होने वाला है आपके सामने। और बहुत सारी चीज़ें हैं जो इन्होंने बताई अभी, जो कि सलमान जी के बारे में कि खान उनको फॉलो करते हैं, तो <laughs> हम तो इनसे एक ही चीज़ कहेंगे कि सलमान जी को आप फॉलो करिए, बट खुद की एक ट्रेंड बनाइए, खुद में जिए, या आप सलमान खान बन जाएंगे या आप सलमान से आगे जा सकते हैं। सलमान खान को आप सेम मत कॉपी करिए, या सलमान से आप डाउन रहिए या सलमान से ऊपर जाइए। ऊपर वाले से हम यही आपके लिए दुआ करेंगे कि आप सलमान खान से भी ऊपर जाएं, हमारे लिए, आपके लिए।
जैसा कि प्रिंस जी सलमान खान जी को फॉलो करते हैं और पूरा उनको नोटिस करते हैं हर चीज़ को, तो आप किसको फॉलो करते हैं?
हाँ देखिए, मैं <laughs> ऐसे किसी को नहीं बोल सकता, मैं खुद को फॉलो करता हूँ। मैं अपने आप में कितना मेंटेन कर सकता हूँ, मैं बस इतना ही जानता हूँ कि मैं खुद को मेंटेन अगर कर पा रहा हूँ, मार्केट में अगर पब्लिक के सामने उस चीज़ को पेश कर पा रहे हैं, तो हम खुद में एक स्टार हैं और हमें किसी की ज़रूरत नहीं पड़े, भले वो कोई भी हो, हम किसी का नाम नहीं बोल सकते हैं, ठीक है। बट इनके लिए भी हम यही कहना चाहेंगे कि खुद का एक वैल्यू बनाए, खुद में एक अपना कॉन्फिडेंस जगाए कि हम वो चीज़ हैं।
अब बात करें आपके प्रोजेक्ट की, तो इससे पहले आपने कौन कौन से प्रोजेक्ट किए?
हाँ, तो हमारी अभी एक फिल्म रिलीज पे है जिसका नाम है 1840 हैदराबाद, जैसा कि आप लोग ऑलरेडी पहले देख चुके हैं उसके बारे में। और दूसरी फिल्म अभी आने वाली है धीरा, जो कि पूरी झारखंड की स्टोरी है, कोल माइन के ऊपर फिल्म है। तो उसमें हम सोच रहे हैं कि भाई को कुछ सेवा करने का मौका दिया जाए कि हमारे फिल्म में भी साथ रहें, हमें अच्छा लगेगा कि हमारे साथ में काम करेंगे।
तो उसके लिए प्लानिंग हमारी चल रही है।
चलिए, बहुत बहुत thank you. Prince जी, जैसा कि आपके एल्बम का टाइटल है अखियां तो दूर, एक पंजाबी सॉन्ग है, और अगर ये गाना पंजाब में चल रहा हो और पंजाबी लोग देख रहे हैं गाने को, तो क्या कुछ उनसे कहना चाहेंगे?
मैं पंजाब के लोगों के लिए ये कहना चाह रहा हूँ, माशाल्लाह पंजाब के लोग हर जगह फेम हैं, वर्ल्ड वाइड फेम हैं और उनकी अपनी एक पहचान है। और बड़े बड़े सिंगर्स है पंजाब से, मैं उनको भी बहुत लाइक करता हूँ, बहुत फॉलो करता हूँ। और मेरी ख्वाहिश थी कि पहला सॉन्ग मैं बॉलीवुड का करूँ तो पंजाबी सॉन्ग करूँ। तो पंजाब के लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरा सॉन्ग देखिए, मेरे को सपोर्ट करिए। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम इससे अच्छा कुछ सॉन्ग करूँगा जो आप लोग को अच्छा लगे। ये अब जैसे तैसे फर्स्ट टाइम था हमारा, हमारे को एक्सेप्ट करिए और सपोर्ट करिए। Thank you so much. Love you Bollywood, love you Punjab.
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.